नमस्ते फ्रेंड्स, Magic Handwork में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों के लिए बहुत ही खूबसूरत गुलाब फूल वाला डिज़ाइन लेके आई हूँ और इस गुलाब फूल को मैंने बहुत ही अलग तरीके से बनाया है और इस गुलाब फूल की मदद से आप बड़े साइज़ का पूरे दरवाजे के लिए या फिर दरवाजे के दोनों तरफ सजाने के लिए आप toran बना सकते हैं या फिर गुलाब फूल वाला टिक्की को आप जोड़कर गोल आकार में या फिर चकोर आकार में टेबल के लिए आप कवर तैयार कर सकते हैं। और इसमें ऊन का जो color है वो आप अपने पसंद के हिसाब से ले सकते हैं। अभी मैं आपको गुलाब फूल वाला टिक्की बनाना बताऊंगी और इसके बाद का जो वीडियो होगा उसमें मैं आपको गुलाब फूल को कैसे जोड़ करके सुंदर सा दरवाजे के लिए toran बनाना है वो मैं आपको बताऊंगी। इसके लिए यहाँ मैंने फोर प्लाई मोटा वाला ऊन लिया है और फ्रेंड्स मुझे कमेंट में बार-बार पूछा जाता है कि आप कौन सा ऊन यूज़ करते हैं, तो मैं हमेशा इसी कंपनी का ऊन यूज़ करती हूँ। ये फोर प्लाई मोटा वाला ऊन है और ये आपको आराम से जहाँ से आप ऊन लेते हो वहाँ पर मिल जाएगा या फिर आपको online मिल जाएगा। और ऊन जो है हमारा फोर प्लाई है, तो ये फोर प्लाई में इस तरीके का चार धागा होता है, तो ऊन हमारा फोर प्लाई है। इस गुलाब फूल को बनाने के लिए हमें दो क्रूस लगेगा, एक मोटा और एक पतला। मोटा वाला मैंने यहाँ पर फोर एम एम क्रूस लिया है और पतला वाला one point three zero M M क्रूस लिया है और इसी दोनों क्रूस की मदद से हमारा गुलाब फूल तैयार होगा। नीचे हम मोटा वाला से तैयार करेंगे और ऊपर का जो गुलाब फूल का पंखुड़ी और ये किनारे का जो गुलाबी वाला डिज़ाइन है इसके लिए हम ये पतला वाला क्रूस से डिज़ाइन बनाएंगे। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम पहले नीचे का जो हमारा हरा वाला पत्ता है वो पूरा हम तैयार करेंगे। तो इसके लिए हम पहले मैजिक रिंग बनाएंगे। ऊन को हम इस तरीके से लपेटेंगे, फिर क्रूस को हम बीच में डालेंगे और ऊन को हम बाहर निकाल लेंगे। तो ये हमारा मैजिक रिंग तैयार हो गया। आप चाहे तो उंगली में भी लपेट करके बना सकते हैं। अब हम इसमें डिज़ाइन बनाना शुरू करेंगे। तो अभी हम यहाँ पर एक चैन बना लेंगे और यहाँ पर अभी हमें पफ स्टिच बनाना है। तो फंदे को हम बड़ा करेंगे और क्रूस में फंदा लेते हुए रिंग के अंदर डालेंगे, फिर हम निकालेंगे, फिर से हम फंदा लेंगे, रिंग के अंदर डालेंगे और निकालेंगे, फिर से हम फंदा लेंगे और रिंग के अंदर हम डालेंगे और निकालेंगे और फिर हम फंदा लेके सभी को एक साथ हम इस तरीके से जोड़ देंगे। तो ये हमारा पफ स्टिच तैयार हो गया। इसी तरीके से हमें रिंग के अंदर टोटल छः बार पफ स्टिच तैयार करना है। तो हमारा एक बार तैयार हो गया। अब हम यहाँ पर दो चैन लगाएंगे, ये हमारा एक और ये दो। इसके बाद हम पफ स्टिच तैयार कर लेंगे जैसे कि हमने पहले बनाया था। तो फिर से हम क्रूस में फंदा लेंगे और रिंग के अंदर डालते हुए हम निकालेंगे।
हमने एक बार फंदा निकाल लिया, इसी तरीके से दो बार और हम निकाल लेंगे। टोटल हम तीन बार निकालेंगे। तो ये हमारा तीसरा हो गया। फिर से हम फंदा को लेके सभी को एक साथ इस तरीके से जोड़ देंगे और इसमें हम दो चैन लगा देंगे। तो ये हमारा एक और ये दो, और इसके बाद हम फिर रिंग के अंदर पफ स्टिच बना लेंगे। तो टोटल हमें रिंग के अंदर छः सिक्स पफ स्टिच बनाना है। तो मैं आपको पूरा बना करके दिखाती हूँ। इसके बाद के वीडियो में मैं आपको पूरे अच्छे से बताऊंगी कि मुझे toran में कितना ऊन लग गया, पट्टी, फूल वाला टिक्की और झालर बनाने में। तो इसमें मैंने तीन रंग के ऊन से पूरा toran तैयार किया है, गुलाबी, उजला और हरा रंग का ऊन से। तो ये हमारा छः पफ स्टिच तैयार हो गया। सबसे पहला वाला जो पफ स्टिच है, इसका जो ऊपर वाला ये चैन है, इसमें हम क्रूस को डालेंगे और ऊन को हम इस तरीके से हम बाहर निकाल लेंगे। और इसके बाद जो हमारा मैजिक रिंग वाला ऊन है, इसे हम हल्के हाथों से धीरे-धीरे करते हुए इस तरीके से खींच देंगे। तो ये हमारा बीच का डिज़ाइन जो है पूरा तैयार हो गया। अब हम पत्ता बनाएंगे। हमने जो दो पफ स्टिच के बीच में दो चैन बनाया है, उसी में हमें पत्ता तैयार करना है। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, छः पत्ता इसमें हमारा तैयार होगा। तो अभी हम पहला पत्ता बनाएंगे। तो यहाँ पर हम ऊन को इस तरीके से बीचों बीच ले जाएंगे और इसके बाद अभी हमें यहाँ पर पत्ता के लिए जगह बनाना है। तो अभी हम छः चैन बनाएंगे। ये हमारा one, two, three, four, five और ये सिक्स। क्रूस को हम इस चैन में डालेंगे और ऊन को हम इस तरीके से बाहर निकाल लेंगे। तो ये हमारा एक पत्ता के लिए डिज़ाइन तैयार हो गया। इसके बाद हम दूसरे जाली में बनाएंगे। तो अभी हमें यहाँ पर दो चैन बनाना है और यहाँ पर हमें पत्ता बनाना है। तो बीच में हमारा दो चैन का दूरी होगा, एक और ये दो। इसके बाद हम यहाँ पर क्रूस को डालेंगे, ऊन को बाहर करते हुए इसे हम इस तरीके से लॉक करेंगे। फिर से हम यहाँ पर सिक्स चैन लगा देंगे, जैसे कि हमने पहले बनाया था। तो ये हमारा एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। इसके बाद हम क्रूस को यहाँ पर डालेंगे जाली में, फिर ऊन को बाहर करते हुए इसे हम लॉक करेंगे। फिर हम यहाँ पर दो चैन लगाएंगे और फिर हम तीसरा पत्ता तैयार करेंगे। तो ये हमारा एक, दो, फिर इसके बाद वाले जाली में यहाँ पर हम क्रूस को ले जाएंगे और हम फिर से वहाँ पर छः चैन लगा देंगे तीसरा पत्ता के लिए। बस इसी तरीके से हमें लास्ट वाला जाली तक डिज़ाइन को बनाते जाना है। तो मैं आपको पूरा बना करके दिखाती हूँ।
डिज़ाइन हमारा इस तरीके से तैयार हो गया। टोटल हमारा छः पत्ता के लिए जगह तैयार हो गया। इसके बाद यहाँ पर हम पहले दो चैन लगा देंगे। ये हमारा एक और ये दो। और इसके बाद हमने जो ये पहला पत्ता के लिए डिज़ाइन बनाया था, इसके ठीक नीचे हम कुरुस को डालेंगे, ऊन को इस तरीके से हम बाहर निकाल लेंगे। और इसके बाद अभी हमें पत्ता बनाना है। जितना भी हमने छः चैन वाला जाली बनाया है, सभी के बीच में हमें पत्ता तैयार करना है। तो इसके लिए हम यहाँ पर पहले छः बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो क्रूस में फंदा लेंगे और चैन में डालते हुए निकालेंगे, फिर से फंदा लेंगे थ्री का टू, फिर से फंदा लेंगे टू का वन। तो ये हमारा डबल क्रोशिया हो गया। इसी तरीके से हम पांच बार और बना लेंगे। टोटल हमें छः डबल क्रोशिया बनाना है। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने गलती से पांच डबल क्रोशिया बनाया है, तो जब आप डिज़ाइन बनाइएगा तो यहाँ पर आप छः डबल क्रोशिया कर दीजिएगा। तो छः डबल क्रोशिया बनाने के बाद हम यहाँ पर तीन चैन लगा देंगे। ये हमारा एक, दो और ये तीन, तीन चैन हमारा हो गया। और ये नीचे जो हमारा दो ऊन है, इसके बीचों बीच हम क्रूस को ले जाएंगे और फंदे को लेते हुए हम इसे इस तरीके से निकाल लेंगे। और इसके बाद हम जाली में फिर से छः डबल क्रोशिया बना लेंगे, जैसे कि हमने इस तरह बनाया था। तो यहाँ पर हम छः डबल क्रोशिया बना लेते हैं। तो हम क्रूस में फंदा लेंगे और जाली में डालते हुए निकालेंगे। फिर हम थ्री का टू, टू का वन कर देंगे। तो ये हमारा डबल क्रोशिया हो गया। ऐसे ही हम छः बार बना लेंगे। तो ये हमारा छः बार डबल क्रोशिया हो गया। इसके बाद यहाँ जो हमने दो चैन लिया था, इसके बीच में हम क्रूस को डालेंगे, ऊन को इस तरीके से हम बाहर निकाल लेंगे। तो ये हमारा एक पत्ता तैयार हो गया। इसी तरीके से बचे हुए हम पांच पत्ता को भी तैयार कर लेंगे। तो फिर से हम जाली में हम जितना भी जाली है सभी के बीच में हम छः डबल क्रोशिया, फिर तीन चैन से ऊपर में डिज़ाइन बनाएंगे, फिर हम छः डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो हमारा नीचे का पूरा डिज़ाइन जो है तैयार हो जाएगा। तो अभी हम इस जाली के बीच में पहले छः डबल क्रोशिया बना लेते हैं।
तो ये हमारा छः डबल क्रोशिया तैयार हो गया। फिर हम ऊपर तीन चैन लगा देंगे। फिर नीचे हम यहाँ पर क्रूस को डालेंगे और फंदे को हम इस तरीके से निकालेंगे और फिर से इसमें हम छः डबल क्रोशिया तैयार कर लेंगे। तो बस इसी तरीके से हमें पत्ता जो है बनाते जाना है। तो मैं आपको पूरा बना करके अच्छे से दिखाती हूँ। तो ये हमारा एक और ये दो पत्ता तैयार हो गया, चार पत्ता और हम तैयार कर लेते हैं इसमें। फिर हम इसमें बनाएंगे, फिर इसमें बनाएंगे और फिर हम इसमें बनाएंगे, तो तैयार कर लेते हैं। तो ये हमारा गुलाब फूल का नीचे का पूरा पत्ता तैयार हो गया। अब हम बीच में गुलाब फूल के लिए जगह बनाएंगे। तो इसके लिए ये जो हमने दो चैन लिया था ये वाला, इसके बीच में हम कुरुस को डालेंगे और ऊन को इस तरीके से बाहर निकाल देंगे। और इसके बाद ये जो हमने बीच में छः बार पफ स्टिच बनाया था, इसके बीच में हमें चैन करते हुए जाली बनाना है ताकि इसके बीच में हम गुलाब फूल तैयार कर सकें। तो इसके लिए हम यहाँ पर हमने जो पहला पत्ता बनाया था, इसका जो ये नीचे का दोनों भाग है, इसे हमें पकड़ते हुए एक साथ लॉक करना है। तो क्रूस को हम यहाँ पर डालेंगे, ये पहला भाग उठाएंगे और इसका इस तरफ का दूसरा भाग उठाएंगे। फिर हम ऊन को फंदे को पकड़ते हुए सभी को एक साथ इस तरीके से हम जोड़ देंगे और यहाँ से हमें बनाना शुरू करना है। अभी हम यहाँ पर तीन चैन बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। इसके बाद ये जो हमारा दूसरा पत्ता है, इसका भी नीचे का ये पहला वाला भाग और किनारे वाला भाग, ये दोनों भाग को हम पकड़ते हुए एक साथ इसे हम जोड़ देंगे। और इसके बाद हम जोड़ने के बाद इसमें हम तीन चैन लगा देंगे, एक, दो और ये तीन। फिर इसके बाद जो तीसरा पत्ता है उसमें हम करेंगे। तो इसी तरीके से हमारा इस तरीके का जाली तैयार होगा और इसी जाली के बीच में हमें गुलाब फूल का पंखुड़ी तैयार करना है। तो दो हमने बना लिया, चार और हम तैयार कर लेते हैं। टोटल हमारा छः तैयार होगा। सभी पत्ता का जो नीचे वाला भाग है उसे हम पकड़ते हुए डिज़ाइन बनाते जाएंगे। तो ये हमारा एक हो गया।
इसके बाद हमने तीन चैन बना लिया। अब हम तीसरा पत्ता का जो नीचे वाला भाग है इसमें हम इसे पकड़ते हुए यहाँ पर हम जोड़ लेंगे। तो ये हमारा दो जाली जो है तैयार हो गया। इसके बाद हम तीन चैन लगाएंगे और इसके बाद वाले पत्ते को हम पकड़ते हुए इस तरीके से जोड़ लेंगे। इसी तरीके से हमें बनाते जाना है। टोटल हमारा छः जाली तैयार होगा। हमारा छः जाली तैयार हो गया। मैं आपको गिनती करके दिखा देती हूँ। तो ये हमारा एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। इसके बाद हम छः हमारा हो गया। अब हम बीच में बनाएंगे। यहाँ हमें तीन जाली बनाना है। एक पफ स्टिच में हम बनाएंगे, एक पफ स्टिच को हम छोड़ देंगे। तो इसी तरीके से हम तीन जाली बनाएंगे यहाँ पर। तो चलिए अब हम बीच का जाली तैयार कर लेते हैं। ये तीनों जो पफ स्टिच है इसमें हमें बनाना है। तो सबसे पहला वाला जो पफ स्टिच है इस इसे हम थोड़ा सा इस तरीके से उठा लेंगे। पूरा हमें ऊन नहीं उठाना है, थोड़ा सा तीन या चार ऊन को इस तरीके से हम पकड़ते हुए कुरुस को हम अंदर डालेंगे। फिर हम फंदा लेते हुए फंदे को हम इस तरीके से बाहर निकाल देंगे और इसके बाद इसमें हम तीन चैन लगाएंगे, एक, दो और ये तीन। फिर हम एक पफ स्टिच को छोड़ देंगे, इसको हम छोड़ देंगे और इसके बाद वाले पफ स्टिच में हम इस तरीके से इसे जोड़ देंगे। तो ये हमारा एक जाली तैयार हो गया। फिर से हम यहाँ पर तीन चैन लगाएंगे और फिर हम एक पफ स्टिच को छोड़कर दूसरे वाले पफ स्टिच में हम इसे लॉक करेंगे यहाँ पर, और फिर से हम वहाँ पर लॉक करने के बाद तीन चैन लगा देंगे। तो इस तरीके से इसे हम लॉक करेंगे, फिर हम इसमें तीन चैन लगा देंगे और फिर हम जहाँ से हमने बनाना शुरू किया था यहाँ पर, तो ये हमारा एक, दो और ये तीसरा हमारा तैयार हो रहा है। तो हमने जहाँ से बनाना शुरू किया था यहाँ पर हम क्रूस को डालेंगे और ऊन को इस तरीके से बाहर निकालते हुए इसे हम लॉक करेंगे। फिर इसे हम एक बार और अच्छे से लॉक करके थोड़ी सी दूरी पर कैंची की मदद से ऊन को कट कर लेंगे।
इसके बाद ये जो हमारा ऊन है इसे हम क्रूस की मदद से इस तरीके से पीछे कर लेंगे और इसके बाद ये दोनों ऊन को हम अच्छे से बांध लेंगे और जो हमारा एक्स्ट्रा ऊन रहेगा इसे हम कट करके निकाल देंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारा गुलाब फूल का पूरा जो नीचे का भाग है वो तैयार हो गया। और अब हम, हमने जो बीच में जाली बनाया है इसमें हम, ये जाली में हम गुलाब का फूल तैयार करेंगे। किनारे हमने छः जाली तैयार किया और बीच में तीन। तो अब हम इस जाली के बीच में इस तरीके से पंखुड़ी तैयार करेंगे। पंखुड़ी तैयार करने के लिए हम पतला वाला क्रूस लेंगे और इसमें ऊन का जो color है आप अपने पसंद के हिसाब से ले सकते हैं। तो यहाँ मैंने उजला और गुलाबी रंग के ऊन से गुलाब फूल बनाया है। तो पहले हम इस तरीके से यहाँ पर एक चैन लगा देंगे ताकि हमें बनाने में आसानी हो। तो मोटा वाला क्रूस से हम पहले इस तरीके से लगा लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर उजला और गुलाबी वाले ऊन में एक एक चैन इस तरीके से तैयार कर लिया ताकि जोड़ने में हमें आसानी हो। और अब हम पतला वाला क्रूस से डिज़ाइन बनाएंगे। तो इस तरीके से हम पहले ऊन को जोड़ लेंगे। ये जो हमारा किनारे वाला जो पहला वाला जाली है, कोई भी एक जाली से आप बनाना शुरू कर सकते हैं। तो किनारे वाला जो जाली है यहाँ पर हम ऊन को इस तरीके से जोड़ देंगे। और फ्रेंड्स, यहाँ पर ऊन जो है मोटा फोर प्लाई है और क्रूस हमारा बहुत ही ज़्यादा पतला है। तो शुरू में बनाने में थोड़ा सा दिक्कत आएगा, फिर धीरे-धीरे जब हम बनाना शुरू करेंगे तो डिज़ाइन हमारा बनते जाएगा। अब हम फंदे को इस तरीके से थोड़ा सा खींच देंगे जैसे कि हमने पफ स्टिच में किया था। और इसके बाद हम क्रूस को निकाल लेंगे। और अभी हमें पीछे की तरफ से डिज़ाइन बनाना है। तो क्रूस को हम ये फंदे में डालेंगे और इसके बाद हम क्रूस में हम फंदा लेंगे और जाली में डालते हुए जितना लंबा हमने फंदा रखा है उसी के हिसाब से हम निकालते जाएंगे। तो ये मैंने एक बार निकाल लिया, जैसे हम पफ स्टिच में निकालते हैं उसी तरीके से। और जो हमारा हमने जो पहला फंदा लंबा जितना लिया था उसी के हिसाब से ही हम निकालेंगे बराबर करते हुए, तभी हमारा पंखुड़ी जो है अच्छा से सुंदर सा तैयार होगा। तो इस तरीके से हम फंदा लेते जाएंगे और निकालते जाएंगे। यहाँ हमें टोटल दस बार टेन टाइम्स हमें निकालना है।
तो ये हमने टोटल दस बार निकाल दिया। अब हम आगे का डिज़ाइन बनाएंगे। तो क्रूस को हम इस तरीके से सामने कर लेंगे और डिज़ाइन को हम पलट देंगे और इसके बाद यहाँ पर हम ऊन को जोड़ेंगे। हमने जो गुलाबी वाला ऊन को इस तरीके से फंदा बना करके रखा था, तो इस तरीके से हम इसे पहले हम ये जो उजला वाला ऊन है इसका हम पहले एक फंदा के साथ हम इसे जोड़ लेंगे। तो धीरे धीरे करते हुए हम इस तरीके से पहला वाला फंदे के साथ इसे हम जोड़ देंगे और इसके बाद हम दो दो फंदा पकड़ते हुए लास्ट तक इसे हम जोड़ते जाएंगे। तो दो फंदा में से हम क्रूस को निकालेंगे, फिर हम फंदा लेंगे, फिर अंदर डालेंगे, फिर दो फंदे के बाद हम निकालेंगे। तो दो दो पकड़ते हुए हमें लास्ट तक पूरा बनाते जाना है। तो ये हमारा लास्ट तक डिज़ाइन जो है इस तरीके से तैयार हो गया। सबसे किनारे वाला जो हमारा फंदा है उसे हम छोड़ देंगे और इसके बाद हम आगे बनाना शुरू करेंगे। तो ये हमारा फूल का एक पंखुड़ी तैयार हो गया। इसी तरीके से हमें बनाते जाना है। तो फिर से हम डिज़ाइन को इस तरीके से पलट देंगे और दूसरा वाला जो जाली है उसमें हम इसी तरीके से बनाएंगे। तो बस फ्रेंड्स, इसी तरीके से जितना भी हमारा जाली है सभी में हम पंखुड़ी बनाते जाएंगे और पंखुड़ी बनाने का जो तरीका है हमारा एक ही रहेगा। तो किनारे में हमारा छः है और बीच में हमारा तीन है। अब हम दूसरा बनाएंगे तो फिर से हम फंदे को छोटा कर लेते हैं। जितना हमने पहले फंदा लिया था उसी के हिसाब से हम पहले फंदे को सेट कर लेंगे और इसके बाद हम क्रूस में फंदा लेते हुए पहले वाले फंदे के हिसाब से ही बराबर करते हुए हम इसमें से फंदा निकालते जाएंगे। टोटल हमें दस बार निकालना है। तो ये हमने दस बार फंदा निकाल दिया। अब हम क्रूस को इस तरीके से आगे कर लेंगे और इसके बाद हम डिज़ाइन को पलट देंगे और ये जो हमने गुलाबी वाला ऊन को छोड़ा था इसे हम उठा लेंगे और फिर से हम पहला वाला फंदे में इसे पहले अच्छे से जोड़ लेंगे और इसके बाद हम दो दो फंदा पकड़ते हुए लास्ट तक डिज़ाइन बनाते जाएंगे। जैसे कि हमने पहला वाला पंखुड़ी बनाया था, लास्ट में हम एक जो हमारा उजला वाला फंदा है उसे हम छोड़ देंगे।
तो ये हमारा लास्ट तक डिज़ाइन जो है तैयार हो गया और ये जो हमने उजला वाला फंदा छोड़ा था, अब हम उसे पकड़ते हुए तीसरा पंखुड़ी तैयार कर लेंगे। तो बस इसी तरीके से हमें बनाते जाना है। तो मैं आपको पहले पूरा ये छः पंखुड़ी बाहर का बना करके दिखाती हूँ, फिर हम अंदर का बनाएंगे। तो यहाँ तक मैं बना करके आपको दिखाती हूँ। तीन पंखुड़ी हमारा तैयार हो गया और हम बचे हुए तीन पंखुड़ी को तैयार कर लेते हैं। तो ये एक, दो और ये तीन। तो ये हमारा किनारे का जो पंखुड़ी है, छः पंखुड़ी जो हमारा तैयार हो गया। अब हम बीच का जो हमने तीन जाली बनाया था उसमें हम पंखुड़ी तैयार कर लेते हैं। तो बनाने का तरीका हमारा एक ही रहेगा। पहले हम इसमें बनाएंगे, फिर हम इसमें बनाएंगे और इसके बाद हम इसमें बनाएंगे। तो जो हमारा उजला वाला जो फंदा है इसे हम इस तरीके से आगे कर लेंगे और इसके बाद हम जो हमारा पहला वाला जाली है इसमें हम दस बार फंदे को निकाल लेंगे, जैसे कि हमने पहले किया था। तो इस तरीके से हम जाली में कुरुस को डालेंगे और फंदा हम निकालते जाएंगे। टोटल हमें टेन टाइम्स निकालना है। तो ये हमने दस बार इस तरीके से फंदा को निकाल लिया और इसके बाद हम कुरुस को आगे कर लेंगे। फिर हम डिज़ाइन को पलट देंगे और फिर हम गुलाबी वाले ऊन से ऊपर का डिज़ाइन बनाते जाएंगे, जैसे कि हमने पहले बनाया था। बनाने का तरीका हमारा एक ही रहेगा।
तो ये हमारा बीच का पहला पंखुड़ी तैयार हो गया। इसी तरीके से हम दो पंखुड़ी और तैयार कर लेते हैं, ये वाला दूसरा और ये तीसरा। तो मैं आपको पूरा तैयार करके अच्छे से दिखाती हूँ। तो ये हमारा बीच का तीनों पंखुड़ी तैयार हो गया और सबसे लास्ट में जो हम पंखुड़ी बनाएंगे तो इसमें हम फंदे को साथ में लेते हुए इसे भी हम जोड़ देंगे, क्योंकि इसके आगे हमें अभी नहीं बनाना है। तो इसे हम साथ में इस तरीके से फंदे को हम जोड़ देंगे। जोड़ने के बाद हम ये जो हमारा उजला वाला ऊन है इसे हम हल्का सा खींच देंगे और इसे एक बार और हम जोड़ देंगे। फिर हम थोड़ी सी दूरी पर कैंची की मदद से ऊन को कट कर लेंगे। दोनों ऊन को हम कट कर लेंगे। अभी हमें इसके आगे का डिज़ाइन नहीं बनाना है और इसे हम क्रूस की मदद से ऊन को हम पीछे की तरफ कर लेंगे। जितना भी हमारा ऊन है सभी को हम पीछे की तरफ कर लेंगे और इसके बाद हम सभी ऊन को हम पीछे की तरफ अच्छे से बांध लेंगे। ऊन को पीछे करने के बाद हम पत्ता और फूल को हल्के हाथों से इस तरीके से हम सेट कर लेंगे और ये जो हमारा पीछे का ऊन है इसे हम बांध लेंगे और जो हमारा एक्स्ट्रा ऊन रहेगा इसे हम कट करके निकाल देंगे। हमारा गुलाब फूल वाला सुंदर सा टिक्की तैयार हो गया। आप भी यह डिज़ाइन एक बार ज़रूर बनाइएगा, यह देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। और फ्रेंड्स, इसमें जैसे मैंने बाहर से बनाना शुरू किया था तो किनारे तरफ से पहले मैंने छः जो पंखुड़ी है उसे पहले मैंने बनाया, फिर बीच में तीन बनाया। और आप चाहे तो बीच से भी बनाना शुरू कर सकते हैं। बीच वाला जो तीन है उसमें आप एक पकड़ते हुए उस तरीके से भी आप उल्टे तरफ से भी बना सकते हैं। हमारा सुंदर सा गुलाब का फूल तैयार हो गया। आप भी जो भी कलर का ऊन आपको पसंद हो आप उस कलर के ऊन से गुलाब का फूल तैयार कीजिए। और इसके बाद के वीडियो में किस तरीके से गुलाब फूल को जोड़कर हमें toran बनाना है वो मैं आपको बताऊंगी। आशा करती हूँ कि आपको मेरा डिज़ाइन ज़रूर पसंद आया होगा। तो फिर हम मिलते हैं दूसरे वीडियो में। Thank you.